The past is the present, isn't it? It's the future too. We all try to lie out of that, but life won't let us. Viewers, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक अमेरिकन ऑथर Eugene O'Neill का बहुत ही famous play Long Day's Journey Into Night. Eugene O'Neill की ये प्ले लिखने की strong reason real life issues को हाईलाइट करना थी। बेसिकली ये एक कपल और उनके दो बेटों की कहानी है जो गिल्ट, आइसोलेशन, बिट्रेल और मुख्तलिफ़ तरह की एडिक्शंस का शिकार होते हैं। माजी की गलतियाँ उनके हाल और मुस्तकबिल पर असरअंदाज होती हैं और वो एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। अगरचे उनकी बैटल डिवाइन will के ख़िलाफ़ नहीं होती, लेकिन फिर भी वो ख़ुद की मदद नहीं कर पाते। ओनील को ये प्ले लिखने में दो साल लगे और इसमें ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स भी हैं। ओनील ने अपने दर्दनाक माजी को रिकॉल किया और डिफरेंट कैरेक्टर्स के ज़रिए अपनी लाइफ और अपने पास्ट को बयान किया कि उन्हें किस तरह के हालात ज़िंदगी से गुजरना पड़ा। ये प्ले 1940 से 41 तक की ड्यूरेशन में लिखा गया और 1956 में Eugene O'Neill की डेथ के बाद पब्लिश हुआ। इसका लिटरेरी पीरियड है मॉडर्निज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म और इसका जॉनरा है ड्रामा और रियलिज्म की टेक्निक यूज़ की गई है। इस प्ले की सेटिंग रखी गई दी टायरोन समर हाउस में। ये कहानी एक दिन पर मुश्तमिल है, यानी सुबह के वक्त शुरू होती है और रात के वक्त ख़त्म हो जाती है। अगस्त 1912 का टाइम पीरियड चल रहा होता है जब सुबह साढ़े आठ बजे यानी eight thirty A M James Tyrone अपने समर हाउस के लिविंग रूम में अपनी वाइफ मैरी टायरोन के साथ बैठा होता है। मैरी 54 इयर्स ओल्ड एक मीडियम हाइट की खातून है और मॉर्फिन एडिक्टेड है, यानी मॉर्फिन बहुत ज़्यादा लेती है, इसी वजह से इसके हाथ मुसलसल कांपते रहते हैं। प्ले के शुरू में मैरी अपने ट्रीटमेंट के बाद एक सैनिटोरियम से वापस आई है। जेम्स उसकी वापसी पर खुशी का इजहार करता है और मैरी को अपना ट्रीटमेंट करवाने और इस अच्छे काम को जारी रखने के लिए इनकरेज करता है। जेम्स बेसिकली 65 इयर्स ओल्ड है, लेकिन फिर भी ये मैरी से यंगर नज़र आता है। अब मैरी बहुत बेचैन दिखाई देती है और कहती है कि वो सारी रात सो नहीं सकी क्योंकि पास्ट के फोग हॉर्न ने उसकी नींद ख़राब कर दी। फोग हॉर्न सिंबलाइज कर रहा है पास्ट को, क्योंकि जब भी फोग हॉर्न बजता है तो मैरी अपने पास्ट के बारे में सोचने लगती है और माजी में खो जाती है। जेम्स और मैरी के दो बेटे हैं, जैमी और एडमंड।
जैमी बड़ा बेटा है और थर्टी थ्री ईयर्स ओल्ड है। ड्रिंकिंग करता है, प्रोस्टिट्यूट्स में दिलचस्पी लेता है और कोई प्रॉपर काम नहीं करता, जिसकी वजह से उसका फादर जेम्स उसे तनकीद भी करता है। दूसरी तरफ एडमंड 23 इयर्स ओल्ड है और इसे ट्यूबरक्लोसिस है। Eugene O'Neill इन कैरेक्टर्स के ज़रिए दरअसल अपनी लाइफ को बयान करता है। एडमंड यूजीन खुद है क्योंकि यूजीन को भी ट्यूबरक्लोसिस था। जैमी यूजीन का बड़ा भाई जो ड्रिंकिंग किया करता था और मैरी की तरह यूजीन की मदर भी मॉर्फिन एडिक्टेड थी। फिर मैरी और टायरोन नाश्ता कर रहे होते हैं। साथ वाले कमरे से जैमी और एडमंड दोनों की हंसने की आवाज़ें आती हैं, जिस पर टायरोन कहता है कि ज़रूर मेरा मजाक उड़ाकर हंस रहे होंगे। इसी दौरान एडमंड खांसी करता है जो एडमंड की सिकनेस को शो करती है, क्योंकि एडमंड को ट्यूबरक्लोसिस था। फिर दोनों बच्चे लिविंग रूम में आते हैं और सब बातें करने लगते हैं कि किस तरह जेम्स रात को स्नोरिंग करता है, यानी खराटे लेता है। मैरी कहती है कि अगर जेम्स के पास दस गुना बढ़ाकर भी फोग हॉर्न बजाया जाए ये तब भी नहीं उठेगा। फिर जेम्स टायरन अपने बेटों को काम की अखलाकियात ना होने की वजह से तंग करने लगता है। एडमंड उठकर बाहर चला जाता है। मैरी जेम्स से कहती है कि आपको बच्चे के साथ नरमी से पेश आना चाहिए क्योंकि वो बीमार है। जेम्स कहता है कि डॉक्टर हार्डी ने बताया है कि एडमंड को मलेरिया फीवर हो गया था, लेकिन मैरी ये बात मानने से इनकार कर देती है क्योंकि मैरी को इल्यूजन्स यानी धोखे में रहना पसंद था। वो कहती है एडमंड जल्दी ठीक हो जाएगा और डॉक्टर हार्डी तो बहुत चीप यानी सस्ता डॉक्टर है। ये कहकर मैरी किचन में चली जाती है। फिर पीछे जैमी और टायरन दोबारा से एडमंड को डिस्कस करने लगते हैं कि जैमी अपने फादर से कहता है कि एडमंड जब पहली बार बीमार हुआ था तो आपने उसे किसी अच्छे डॉक्टर को नहीं दिखाया और एक सस्ते हकीम यानी डॉक्टर हार्डी के पास ले गए जो उसके भाई का इलाज नहीं कर सका। टायरन कहता है कि तुम एक डॉलर की कीमत नहीं जानते, महंगे सोसाइटी डॉक्टरों को मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। हार्डी बिल्कुल काबिल एहतराम डॉक्टर है और उल्टा तुमने एडमंड को बिगाड़ दिया है। इस पर दोनों बाप बेटा लड़ने लगते हैं और इसी दौरान मैरी दोबारा दाखिल होती है और वो दोनों जल्दी से मौजू बदल देते हैं और बाहर चले जाते हैं। फिर एडमंड वापस अपनी मदर के पास रूम में आता है, जहां मैरी अपने पास्ट को रिकॉल करने लगती है कि जेम्स ने कभी भी उसे एक मुस्तकिल घर लेकर नहीं दिया और वो मुसलसल एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते रहे हैं और सेकंड रेट होटल्स में भी रहे हैं। मैरी कहती है कि इसलिए तुम और जैमी कभी रिस्पेक्टेबल वुमेन से नहीं मिल सके।
मैरी मज़ीद कहती है कि इस तरह के लाइफस्टाइल से वो बहुत तकलीफ़ और दुख महसूस करती है और अपने पास्ट को मिस करती है जब वो एक नन बनना चाहती थी। इसी गुफ्तगू के दौरान ही एडमंड मैरी से उसकी मॉर्फिन एडिक्शन के बारे में बात करता है। एडमंड कहता है कि उसने पिछली रात मैरी को स्पेयर रूम में जाते हुए देखा था। मैरी इस बारे में बात नहीं करना चाहती थी और कहती है कि वो मॉर्फिन नहीं लेती और मौजू को बदलते हुए एडमंड से कहती है कि अब उसे बाहर लॉन में जाना चाहिए क्योंकि यही उसकी सेहत के लिए अच्छा होगा। फिर दोपहर का वक्त होता है, जैमी और एडमंड एक साथ बैठे होते हैं और दोपहर के खाने का इंतज़ार कर रहे होते हैं। इसी दौरान मैरी भी वहाँ आ जाती है और उसके हाथ मुसलसल कांप रहे होते हैं और उसकी हालत से बिल्कुल वाज़ेह हो रहा होता है कि उसने फिर से मॉर्फिन ली है। दोनों अपनी मदर को देखते हैं। जैमी एडमंड से कहता है कि तुम्हें मैरी पर यकीन करके उन्हें अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। इसी दौरान टायरोन भी आ जाता है और मैरी की हालत देखकर बहुत परेशान हो जाता है कि वो अभी तक मॉर्फिन को नहीं छोड़ पाई। मैरी ऐसे जाहिर करवाती है जैसे उसे कुछ समझ नहीं आ रहा और वो लापरवाह अंदाज में घूमती रहती है और कहती है कि जेम्स टायरोन ने कभी उसे प्रॉपर घर फ्राहम नहीं किया। फिर दोपहर के खाने के बाद टेलीफोन की घंटी बजती है और टायरोन कॉल रिसीव करता है। ये कॉल डॉक्टर हार्डी की होती है, जो कहता है कि वो चार बजे एडमंड से मिलेगा। इसी मौका पर मैरी कहती है कि वो अपस्टेयर्स यानी ऊपर जा रही है क्योंकि वो दोबारा से मॉर्फिन लेना चाह रही थी। एडमंड अपने फादर और ब्रदर को कायल करने की कोशिश करता है कि उन्हें मैरी को इस हालत में नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं कि अब कोई फ़ायदा नहीं, वो ऊपर जा चुकी है। इसके बावजूद एडमंड भी ऊपर चला जाता है। पीछे टायरोन और जैमी रह जाते हैं। जैमी अपने फादर से झगड़ा करता है कि वो एडमंड को डॉक्टर हार्डी जैसे सस्ते डॉक्टर को दिखाने की बजाय किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं। फिर कुछ देर बाद मैरी वापस नीचे आती है। तब मैरी और टायरन अपने पास्ट के बारे में बातें करने लगते हैं कि किस तरह उनके बेटे यूजीन की डेथ हो गई। यूजीन एडमंड से बड़ा था, जिसकी खसरे की वजह से डेथ हो गई। यूजीन की डेथ के बाद एडमंड पैदा हुआ था, इसीलिए मैरी एडमंड की सेहत के बारे में बहुत परेशान रहती थी। यूजीन की पैदाइश के वक्त कॉम्प्लिकेशंस हो गई थी। टायरोन मैरी को एक सस्ते डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर को मालूम ही नहीं था कि मैरी को सही तरीके से किस तरह संभालना है। उसने मैरी को मॉर्फिन दे दी और तब से मैरी को मॉर्फिन की एडिक्शन हो गई। शाम के वक्त मैरी अपने घर में काम करने वाली मुलाजमा कैथलीन के पास बैठी होती है और एल्जी गली अपने पास्ट के बारे में सोचती है और बताती है कि उसने नन बनने का फ़ैसला किया था, लेकिन फिर वो जेम्स टायरोन से मिली। उन दोनों को लव हो गया और तब उन्होंने शादी कर ली। मैरी अपनी परेशानियों का ज़िम्मेदार टायरोन और जैमी को ठहराती है। प्ले की आखिर में आधी रात का वक्त होता है। तीनों बाप बेटे बैठे होते हैं जब जेम्स टायरन अपने एक्टिंग करियर के बारे में बताता है। इसी दौरान मैरी अपने वेडिंग ड्रेस के साथ आ रही होती है। मैरी का वेडिंग ड्रेस उसकी पास्ट की हैप्पीनेस को सिंबलाइज करता है। वो अपनी माजी की यादों में खोई होती है और अपने बेटों और हस्बैंड को पहचानने से भी कासिर है। सब उसे बहुत खौफजदा अंदाज में बगैर हरकत किए देख रहे होते हैं। और इसी के साथ ही ये प्ले एंड हो जाता है। व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। Thank you so much for watching.